Hello friends, welcome to my study sheet channel. दोस्तों, जैसा कि एनाटॉमी और physiology की सभी टॉपिक को मैं क्लियर कर रही हूँ स्टेप बाय स्टेप। एंड दोस्तों, जितने भी एनाटॉमी के टॉपिक हैं जैसे कि muscles, bone, cell, blood, blood circulation, respiratory system, digestive system, इन सब के बारे में वीडियो बना चुकी हूँ। उन सभी वीडियोज को देखने के लिए आप एनाटॉमी और physiology के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। एंड आज का टॉपिक है दोस्तों digestive system के अंतर्गत आने वाले सिस्टम में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक, जैसे कि आज मैं Small intestine यानी छोटी आंत के बारे में बता रही हूँ, जहाँ पे हमारे भोजन का पूर्ण पाचन व अवशोषण होता है और उसमें कौन-कौन से एंजाइम यानी अग्नाशय रस यानी पित्त रस आकर के मिलता है, उससे कौन-कौन से एंजाइम्स निकलते हैं, कैसे भोजन का पाचन होता है, कैसे भोजन का पूर्ण अवशोषण होता है, कहाँ पे होता है, किसके द्वारा होता है, इसके बारे में आप इस वीडियो में डिटेल में जान जाएंगे। कभी नहीं भूल सकते वीडियो देखने के बाद, तो आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जिसमें TGT, PGT, KVS, NVS, LT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं किसी भी स्टेट का, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज पे बनाए जा चुके हैं, उन सभी वीडियोज को वॉच करना न भूलिएगा। उसका प्रैक्टिस करके आप अपने आप को आजमा सकेंगे। तो दोस्तों प्रैक्टिस करते रहिए, मेरे चैनल पे सभी वीडियोज टॉपिक वाइज है, सिलेबस वाइज है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक Small intestine के बारे में जानते हैं। जैसा कि दोस्तों, जब हम भोजन करते हैं तो वह भोजन सबसे पहले मुख में लेते हैं और मुख में ही हमारे भोजन का 4 से 5% पाचन हो जाता है। जैसा कि कहा जाता है कि भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ हो जाता है, तो मुख से ही प्रारंभ होता है। कैसे मुख से प्रारंभ होता है? जैसे कि हमारे मुख में लार ग्रंथि पाई जाती है और लार ग्रंथि से 3 लार ग्रंथि स्रावित होती है, पैरोटिड ग्रंथि, सबमैंडिबुलर ग्रंथि एंड सबलिंगुअल ग्रंथि। इसके बारे में वीडियो बना चुकी हूँ। और इसी लार ग्रंथि से लार स्रावित होता है और लार में टायलिन एंजाइम एंड लाइसोजाइम पाया जाता है। टायलिन हमारे भोजन के रासायनिक पाचन करता है और कार्बोहाइड्रेट यानी स्टार्च को माल्टोज में बदलता है और लाइसोजाइम जो होता है पदार्थों के साथ आए भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक जीवाणुओं को मारता है। जैसे हमारे आंसू में, हमारे लार में, हमारे पसीना में लाइसोजाइम पाए जाते हैं। उसी के बाद भोजन जाता है ग्रास नली यानी आइसोफेगस के रास्ते आमाशय यानी स्टोमच में, और आमाशय में जाकर के वहां पे इस भोजन का मिलन होता है जठर जठर रस से यानी कि गैस्ट्रिक जूस से।
जैसा कि हमारे आमाशय में जठर ग्रंथि पाई जाती है, यानी गैस्ट्रिक ग्लैंड पाया जाता है, जिससे गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस स्रावित होता है। इस जठर रस में HCl होता है और बहुत सारे पाचक एंजाइम होते हैं। HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड भोजन के साथ आए हुए जहरीले पदार्थों, कीटाणुओं और कंकड़ पत्थर को जलाकर नष्ट कर देता है और निष्क्रिय एंजाइमों को सक्रिय कर देता है। और जो भोजन भोजन को पचाने वाले एंजाइम होते हैं, पाचक एंजाइम, वह एंजाइम भोजन को पचाते हैं। जैसे कि अमाशय में तीन enzyme pepsin, rennin, gastric lipase पाया जाता है। पेप्सिन जो होता है HCl की उपस्थिति में प्रोटीन को पचाता है, प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है और रेनिन जो होता है दूध को कैसीन में बदलता है, यानी दूध को पचाने का काम करता है। और गैस्ट्रिक लाइपेज जो होता है वह फैट को पचाता है। और उसके बाद भोजन आमाशय में पचे हुए भोजन को काइम कहा जाता है और यही काइम फिर भो, यह भोजन जो है स्टोमच यानी आमाशय से निकला हुआ डोडिनम में पहुंचता है, यानी छोटी आंत के पहले भाग में। और डोडिनम में पहुंचने के बाद क्या होता है, भोजन का वहां पे पूर्ण पाचन और पूर्ण अवशोषण होता है। कैसे होता है इसी के बारे में आज जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसके पहले के प्रोसेस को तो मैं बता दी और अब छोटी आंत में कैसे पाचन होता है इसको हम समझते हैं। जैसे कि दोस्तों छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है, इसमें भोजन का पूर्ण पाचन व अवशोषण होता है। जैसा कि मैं दोस्तों बताई हूँ कि भोजन का जो पाचन प्रारंभ होता है हमारे मुख से ही हो जाता है। मुख में कौन पाचन करता है, टायलिन एंजाइम करता है। टायलिन एंजाइम के द्वारा पाचन प्रारंभ हो जाता है हमारे मुख से ही। और भोजन का पूर्ण पाचन अवशोषण कहाँ पे होता है, तो छोटी आंत में होता है। कहाँ पे होता है, छोटी आंत में होता है। जैसा कि दोस्तों छोटी आंत के तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं, तीन भाग, डोडिनम, जेजुनम और इलियम, जिसे हिंदी में ग्रहणी, मध्यांत एंड शेषांत्र बोलते हैं। जैसे कि दोस्तों छोटी आंत की कुल लंबाई 6 मीटर लंबा यानी कि 22 फीट होता है और चौड़ाई यानी व्यास जो होता है वो ढाई फीट हो, ढाई सेंटीमीटर होता है, ठीक है। और डेडिनम, जैसे कि छोटी आंत के तीन भाग डोडिनम, जेजुनम, इलियम होता है। डेडिनम जो होता है जिसे ग्रहणी भी कहते हैं, यह 30 सेंटीमीटर होता है एंड जो जेजुनम होता है वह दो दशमलव छह सेंटीमीटर, दो दशमलव छह मीटर होता है, ठीक है। और शेषांत्र यानी कि इलियम जो होता है तीन दशमलव छह मीटर होता है। जैसे कि छोटी आंत का सबसे बड़ा भाग कौन होता है, इलियम होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन तीन चार प्रकार से पूछता है कि या इसमें से कौन छोटी आंत का भाग नहीं है, या इसमें से छोटी आंत के भाग में सबसे बड़ा भाग कौन है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना जरूरी है।
जैसे कि दोस्तों जो हमारा ग्रहणी यानी डेडुनम होता है, यह छोटी आंत का सबसे ऊपरी भाग होता है जो अमाशय से जुड़ा होता है, जहां से अमाशय से भोजन छोटी आंत में प्रवेश करता है। इसमें एक उभयनिष्ठ नलिका होती है जिसके माध्यम से आग्नाशयी रस और पित्त रस ग्रहणी में आकर मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों जो हमारा ग्रहणी होता है, डोडिनम होता है, इसमें नलिका होती है जिसमें से आकर के हमारा पित्त, जो हमारे यकृत पित्त रस बनता है वह आपका जमा होता है, इकट्ठा होता है पित्ताशय में, और पित्ताशय की नली जुड़ी होती है इसी डेडुनम में। और आग्नाशयी रस जो भी होता है, पाचन enzymes, amylase, lipase, trypsin, pepsin, phospholipase, esterase, जितने भी एंजाइम्स होते हैं ये सभी आकर के मिलते हैं डेडुनम में। यानी कि डेडुनम में एक उभयनिष्ठ नलिका होती है जहां पे पित्ताशय की नली और आग्नाशयी रस, आग्नाशय की नली जुड़ी होती है। पित्ताशय की नली जुड़ी होती है जहां से पित्त रस स्रावित होकर के आता है डोडिनम में, यानी छोटी आंत के पहले भाग में, और आग्नाशयी रस इस आग्नाशयी नली के से के द्वारा स्रावित होकर के आती है डोडिनम में। यानी यहाँ पे आग्नाशयी रस और पित्त रस दोनों मिलते हैं। तो दोस्तों जैसे कि डोडिनम जो होता है यू अक्षर की तरह मुड़ी हुई संरचना है, जैसे कि चित्र में दिख रहा है, और यही ग्रहणी यानी कि डोडिनम की दीवार पर ब्रूनर्स ग्लैंड पाया जाता है और इसी ब्रूनर्स ग्लैंड से आंत्र रस स्रावित होता है। तो इसके बारे में बाद में जानेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि डोडिनम में जो पित्त रस की नली जुड़ी होती है और आग्नाशयी रस की नली जुड़ी होती है। तो पित्त रस की नली से आने वाले पित्त रस का क्या काम है और आग्नाशयी रस, आग्नाशयी नली से आने वाली आग्नाशयी रस का क्या काम है, इसको जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि ग्रहण में दो मुख्य पाचक रस आकर मिलते हैं, कौन कौन से, पित्तरस और आग्नाशयी रस। तो सबसे पहले पित्तरस यानी बाइल डक्ट के बारे में जानेंगे कि यह क्या काम करता है। तो पित्तरस जो होता है, जो पित्तरस का निर्माण कहाँ होता है, यकृत में। और पित्तरस इकट्ठा कहाँ होता है, निर्माण तो यकृत में होता है, बट यकृत में निर्माण होता है, इकट्ठा होता है पित्ताशय में। अब पित्ताशय की नली जुड़ी होती है डोडिनम में और आग्नाशय की, अग्नाशय की भी नली जुड़ी होती है डोडिनम में। तो पित्ताशय की नली जो जुड़ी होती है डोडिनम में, तो उसी रास्ते पित्त रस स्रावित होकर के यहाँ पे मिलता है भोजन से। तो पित्तरस का कार्य क्या होता है, पित्तरस में कोई एंजाइम नहीं होता है। यह बाइल डक्ट जो होता है वो फैट को पचाने में मदद करता है। क्या करता है, फैट को पचाने में मदद करता है और नमक की मात्रा को कम करता है। पित्तरस जो है वसा को जल में घुलनशील बनाती है और इस क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं। ध्यान में रखिएगा कि इमल्सीकरण किसे कहते हैं। जैसे कि पित्तरस जो होता है वसा को यानी फैट को जल में घुलनशील बनाती है, इस क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं। यानी कि अमाशय से आने वाली अम्लीयता को कम करता है, अर्थात इसके द्वारा वसा का इमल्सीकरण होता है।
अब बात करते हैं कि अग्नाशय रस जो है यहाँ पे अग्नाशय नली के द्वारा जुड़ती है, तो इसका क्या कार्य है। जो अग्नाशय रस में बहुत सारे पाचन एंजाइम्स होते हैं, जैसे कि amylase, lipase, trypsin, peps, protease, phospholipase, esterase. जो एमाइलेज होता है वह कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज यानी माल्टोज में बदलता है, और जो लाइपेज होता है वह बाइल के साथ यानी कि पित्त रस के साथ मिलकर के फैट यानी वसा को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में परिवर्तित करता है, यानी फैट को पचाता है। और ट्रिप्सिन जो होता है वह गैस्ट्रिक जूस के साथ मिलकर के यानी जठर रस के साथ मिलकर के प्रोटीन को पचाने का कार्य करता है, यानी प्रोटीन को अमीनो एसिड यानी कि पेप्टेन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है, पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। और जो प्रोटीज होता है वह प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। और जो फास्फोलाइपेज होता है वह फास्फोलिपिड से वसीय अम्ल को अलग कर देता है। और एस्टरेज जो होता है वो कोलेस्ट्रॉल को अलग करता है। तो इस सभी पॉइंट को ध्यान में रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ से अग्नाशयी रस से मिला, पित्त रस से मिला, इन सबसे मिलकर के भोजन आगे बढ़ता है और आंत्र रस से मिलता है। जैसा कि दोस्तों छोटी आंत में ब्रूनर्स ग्लैंड पाया जाता है, वहां से उस ब्रूनर ग्रंथियों से आंत्र रस निकलता है और इस आंत्र रस को इंटेस्टाइनल जूस या सिकस इंट्रिकस भी बोला जाता है। और इसका पीएच मान सात दशमलव पाँच से आठ दशमलव पाँच होता है, यानी कि यह क्षारीय होता है। जैसा कि जो पीएच मान होता है, यदि किसी का पीएच मान सेवन है तो उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है। अगर सेवन से ज्यादा है तो वह क्षारीय होता है, सेवन से कम है तो वह अम्लीय होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। जैसा कि आंत्र रस प्रतिदिन दो लीटर स्रावित होता है और ये रस भोजन को पूर्णतः पचाते हैं। आंत्र रस इसमें होता है इरेप्सिन। इरेप्सिन जो होता है वो प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है, यानी कि जो अग्नाशय रस से बने पॉलीपेप्टाइड होता है उसको अमीनो एसिड में बदलता है। इसके अतिरिक्त कुछ एंजाइम्स हैं जो कार्बोहाइड्रेट को पचाने में मदद करते हैं, जिससे वे स्टार्च को डाइसेकेराइड से मोनोसेकेराइड्स में परिवर्तित करते हैं। जैसे कि दोस्तों जो इसमें होता है लैक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज, इन्वर्टेज। जो लैक्टोज होता है वो लैक्टोज को ग्लैक्टोज में परिवर्तित करता है।
एंड जो सुक्रोज होता है उस सुक्रोज को फ्रक्टोज में यानी साधारण शर्करा ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। एंड जो माल्टेज होता है वो माल्टेज को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। जो इन्वर्टेज होता है यह कैन शुगर यानी चीनी को पचाता है। इस प्रकार छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है और इस पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण भी होता है। तो भोजन का पाचन प्रारंभ होता है मुख से ही। मुख में किसके द्वारा? टायलिन एंजाइम के द्वारा पाचन प्रारंभ हो जाता है। तो वहां पे किस चीज का पाचन प्रारंभ होता है? कार्बोहाइड्रेट का। उसके बाद जाता है आमाशय में। आमाशय में पाचन होता है कार्बोहाइड्रेट का, वहां पे पाचन नहीं होता है, प्रोटीन वसा का पाचन होता है आमाशय में। और जो छोटी आंत में होता है, यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा तीनों का पाचन होता है छोटी आंत में। ध्यान में रखिएगा, मुख में कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है, आमाशय में प्रोटीन और वसा का पाचन होता है, जबकि छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा तीनों का पाचन होता है। और जो अग्नाशय से स्रावित होने वाले एंजाइम्स हैं जो डुओडेनम में छोटी आंत में मिलते हैं, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन, इन सबको पूर्ण पाचक रस बोला जाता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है और पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण भी छोटी आंत में होता है। और यह पूर्ण पाचन तो हम कई एंजाइमों के सहारे देख लिए, लेकिन पूर्ण अवशोषण कैसे होता है इसको भी जान लेते हैं। जैसे कि दोस्तों छोटी आंत के जो सबसे बड़ा भाग, तीसरा भाग है इलियम। जैसे कि छोटी आंत के तीन भाग है, डुओडेनम, जेजुनम, इलियम। तो इलियम वाले भाग में करोड़ों की संख्या में उंगली नुमा संरचना पाई जाती है, जिसे रसांकुर या विलाई कहते हैं। इस रसांकुर या विलाई में सूक्ष्म रुधिर कोशिकाएं और लसिका कोशिकाओं का जाल फैला होता है, जो पचे हुए भोजन यानी कि जिसे काइम कहा जाता है, पचे हुए भोजन को काइम कहा जाता है। और इस काइम से, पचे हुए भोजन से सूक्ष्म पोषक तत्वों जैसे कि ग्लूकोज, अमीनो एसिड, वसा को अवशोषित करके रक्त में मिलाने का कार्य करता है विलाई। ठीक है, तो क्वेश्चन ये है कि हमारे भोजन का अवशोषण कहाँ पे होता है? विलाई में होता है। ठीक है, और यह विलाई में बहुत सारे रक्त वाहिनियां और लसिका वाहिनियां पाई जाती हैं। तो अब यह अवशोषित होकर के यह पोषक तत्व छोटी आंत से हिपैटिक पोर्टल वेन के माध्यम से लीवर में जाती है। जैसे कि हिपैटिक पोर्टल वेन के माध्यम से छोटी आंत और लीवर जुड़ा रहता है।
तो इसी के माध्यम से लीवर में जाती है पोषक तत्व अवशोषित होकर। और फिर लीवर जो होता है अमोनिया, जिसे NH3 जो जहर के समान होता है, उसको यकृत यानी लीवर यूरिया में बदल देता है और यूरिया में बदल करके शरीर से बाहर निकाल देता है वृक्क यानी किडनी के रास्ते, ठीक है, किडनी के माध्यम से। और इसी कारण दोस्तों जहर खाने पर मृत्यु होने पर, जब जहर खा के मृत्यु हो जाता है तो उससे पोस्टमार्टम में लीवर की जांच की जाती है। अगर मान लीजिए दोस्तों लीवर नहीं होता तो अमोनिया को जब जहर के समान होता है, अगर यूरिया में नहीं बदलता तो हमारे समस्त शरीर में फैल जाता और मृत्यु हो जाती। जैसे कि जब हम जहर खाते हैं तो क्या होता है कि लीवर पर इफेक्ट पड़ता है, लीवर जो है अमोनिया को यूरिया में नहीं बदल पाता है और पूरे जहर शरीर में फैल जाता है और यकृत ही खत्म हो जाता है, इसीलिए इंसान की मृत्यु हो जाती है। यकृत पूरा तरह से काम करना बंद कर देता है। और इसी कारण जब हम जहर खा के मरते हैं तो पोस्टमार्टम के द्वारा लीवर को फाड़ कर देखा जाता है कि ये क्या है, उसमें स्पष्ट दिखाई दे देता है। जैसा कि प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर लीवर अच्छे से काम नहीं करता है, यानी कि आपका इम्यूनिटी पावर सही नहीं है तो आपका लीवर अच्छे से काम नहीं करेगा। एंड दोस्तों जो वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण है, इसका अवशोषण वसीय अम्ल ग्लिसरॉल का छोटी आंत के लैक्टियल्स में होता है, यानी कि लैक्टियल्स यानी अक्षीर वाहिनियों में होता है। तो यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल का अवशोषण छोटी आंत के किस भाग में होता है? लैक्टियल्स में होता है, ठीक है, यानी अक्षीर वाहिनियों में होता है। और वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल मिलकर इमल्सीकृत वसा बनाते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे विलाई में, छोटी आंत के विलाई वाले भाग में सभी पोषक तत्वों का, पचे हुए भोज्य पदार्थों का अवशोषण होता है। दोस्तों जैसा कि वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भोजन का अवशोषण कहाँ कहाँ पे किस किस में होता है, तो भोजन का जो अवशोषण होता है वो ग्रहणी यानी कि डेडुनम से ही प्रारंभ हो जाता है, छोटी आंत के पहले भाग से ही। औषधि व एल्कोहल का जो अवशोषण होता है अमा होता है। पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण छोटी आंत में होता है। अब बड़ी आंत में जल तथा खनिज लवणों का अवशोषण होता है। इनमें पानी, नमक, ग्लूकोज को सोखना, जिससे कि शरीर में इसकी मात्रा संतुलित बनी रहे, तो ऐसे इन लोगों में अवशोषण होता है। इस अवशोषण के बाद यह चला जाता है हमारे कोशिकाओं में, जहां भोजन का स्वांगीकरण होता है, यानी स्वांगीकरण यानी एसिमिलेशन, यानी पचे हुए भोज्य पदार्थों का शरीर यानी कोशिका में उपयोग होना ही हमारा स्वांगीकरण कहलाता है, ठीक है। तो अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण के बाद हो जाता है जो बचा हुआ भोजन के पचने के बाद बचा हुआ पदार्थ होता है वह छोटी आंत के इलियम के रास्ते बड़ी आंत में पहुंचता है और बड़ी आंत में पहुंचने के बाद अवशिष्ट पदार्थ जो होता है, जिसे मल कहते हैं, वो रेक्टम के रास्ते बाहर आ जाता है। ये पूरी पाचन प्रक्रिया संपन्न होती है। तो दोस्तों आज हमने छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन के सभी पार्टों के बारे में, सभी एंजाइम्सों के बारे में, सभी टॉपिक के बारे में जाना। आई होप कि दोस्तों इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपको नहीं आएगा और आई होप कि दोस्तों आप सभी टॉपिक आपको समझ में आए होंगे, कोई डाउट नहीं होगा। जो भी डाउट होगा दोस्तों मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों यदि आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।